हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे MODERN HISTORY का PART-4। इससे पहले जो है मैंने पार्ट नंबर 1 2 3 वो सभी के सभी जो है आप डिस्क्रिप्शन में उनके लिंक दिए गए हैं, आप वहाँ से भी जो उनको देख सकते हैं आसानी से। और मैंने सभी पार्ट्स की जो है, अगर मैं बात करूँ POLITY की, HARYANA GK की जो प्रीवियस ईयर पेपर्स हैं, ठीक है, वो सभी की प्लेलिस्ट है, वहाँ से भी आप जो है आसानी से एक्सेस कर पाएंगे हर एक वीडियो को, राइट। अभी करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट PART-4 का। नाइन्टी वन, नाइन, इससे पहले 89 क्वेश्चन मैंने आपको जो है डिस्कस करवा दिए हैं पिछले पार्ट्स में, अगर ना देखे हो तो प्लीज़ उनको देखें। ये क्वेश्चन नंबर 90 है, which year did Bankim Chandra Chattopadhyay write Anand Math? Anand Math जो है किताब उसने बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने कब लिखी थी, जो है इसको कब पब्लिश किया गया है? 1892 के अंदर, राइट। और ये बंगाली नॉवल था, ठीक है। और इसके अंदर जो है सन्यासी जो रिबिलियन है उसका जिक्र है और एटीन सेंचुरी में इसको छापा गया था। और इसके अंदर ही सबसे पहले अगर क्वेश्चन आता है वंदे मातरम को जो है किसने लिखा था, right answer is Bankim Chandra Chattopadhyay, ठीक है। उन्होंने जो है इसको सबसे पहले वंदे मातरम को इसी बुक में पब्लिश किया गया था आनंद मठ के अंदर। क्वेश्चन यही आता है कि आनंद मठ जो है, वंदे मातरम जो है किस बुक से लिया गया है, आनंद मठ से, राइट। आगे करें क्वेश्चन नंबर 91, the governor general of India who initiated the introduction of the English in India was. कौन सा वो गवर्नर जनरल था जिसने इनिशिएट मतलब पहल की थी किसकी, इंग्लिश की। Right answer is Lord William Bentinck, right answer is Lord Bentinck, ठीक है। आगे है क्वेश्चन नंबर 92, who among the following visited Gandhi ji in South Africa? Gandhi ji को, गांधी जी से मिलने कौन सा साउथ अफ्रीका पहुंचे थे? उनके गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले। अगर क्वेश्चन आता है महात्मा गांधी जी के गुरु का नाम क्या था, गोपाल कृष्ण गोखले, राइट। और 1912 के अंदर जो है उनके कहने पर जो है वो उनको मिलने पहुंचे थे साउथ अफ्रीका में। महात्मा गांधी जी साउथ अफ्रीका से भारत कब लौटे? 9 जनवरी 1915 को जो है महात्मा गांधी भारत आए थे। और 9 जनवरी को हम लोग जो है भारत में एनआरआई डे सेलिब्रेट करते हैं, एनआरआई सेलिब्रेट करते हैं डे, ठीक है। आगे हम करते हैं क्वेश्चन नंबर 93, in which year salt satyagraha took place? Salt satyagraha कब हुआ था, किस वर्ष में? 1930 में हुआ था। सिविल डिसोबीडियंस के साथ हुआ था ये। 12 मार्च अगर डेट आई 1930 को हुआ था। अंग्रेजों ने सॉल्ट के ऊपर अपनी मोनोपोली ले ली थी, एक प्रकार से जो है अपना एक अधिकार ले लिया था, उसको तोड़ने के लिए जो महात्मा गांधी जी ने साल्ट सत्याग्रह किया था, ठीक है। साल्ट टैक्स को जो है हटाया उन्होंने, ठीक है। इन्होंने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट भी की थी 1920 से लेकर 1922 तक जो है नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चली, असहयोग आंदोलन, ठीक है। आगे हम करें क्वेश्चन नंबर आपका 94, Through which educational reforms Calcutta University came into existence? Calcutta University किस रिफॉर्म्स के जो है हिसाब से जो है आई थी, किस किस जो है एजुकेशनल रिफॉर्म्स जो है रिपोर्ट्स के बिहाफ पे जो है इसको बनाया गया था, वुड डिस्पैच के बिहाफ पे, ठीक है। अब जो है वुड डिस्पैच, ये चार्ल्स वुड के नाम से एक जो प्रेसिडेंट थे board of control of the East India Company के, उनके बिहाफ पे जो है इसने जो है इसको बनाया गया था। सबसे पहले जो है कलकत्ता यूनिवर्सिटी बनी, उसके बाद फिर हम कह सकते हैं बॉम्बे, और बॉम्बे के बाद फिर मद्रास, और ये तीनों एक ईयर में बनी थी 1857 के अराउंड। उसके बाद फिर पंजाब यूनिवर्सिटी बनी, पंजाब हाँ 1882 के अंदर। और अगर हम बात करें इलाहाबाद की, इलाहाबाद जो है आपकी 1887 के अराउंड बनी थी, राइट। चलिए आगे हम करते हैं question number 95। Cabinet Mission came into India in the year. Cabinet Mission Bharat कब आया था? 1946 के अंदर। इसका मकसद क्या था भारत में आने का? ट्रांसफ़र करना पावर को, ब्रिटिश पावर को कहाँ ट्रांसफ़र करना? इंडियन लीडरशिप को, ठीक है, और हमें इंडिपेंडेंस देना, इसका काम था। और ये किसका इनिशिएटिव था, मतलब किसने पहल की थी इसकी? अगर इसका आंसर आए क्लीमेंट, क्लीमेंट एटली। और ये क्लीमेंट एटली कौन थे? उस वक्त इंग्लैंड के जो है प्रधानमंत्री थे, राइट। आगे करते हैं क्वेश्चन नंबर आपका 96। Muslim League was found in the year. Muslim League कब बनी थी? 1906 के अंदर। पार्टीशन ऑफ बंगाल 1905 में कर दिया लॉर्ड कर्जन ने, ठीक है, उसी के बिहाफ पे जो है फिर जो है मुस्लिम लीग अलग से बनाई गई, ठीक है। और मुस्लिम लीग को जो है एक जो कॉन्फ्रेंस हुई थी ऑल इंडिया मोमडन एजुकेशन जो है कॉन्फ्रेंस हुई थी ढाका के अंदर, ठीक है, उसके बिहाफ पे जो है फिर इसको बनाया गया था मुस्लिम लीग को। आगे question number 97, when was Delhi declared as the capital of India? Delhi को कब जो है डिक्लेयर किया कैपिटल ऑफ इंडिया? 1911 के अंदर, ठीक है। पहले भारत की राजधानी कलकत्ता थी, कलकत्ता से दिल्ली ट्रांसफ़र कर दिया गया फिर 1911 के अंदर, और न्यू दिल्ली जो है नाम दिया गया है इसको 1927 के अंदर, राइट। आगे question number 98, the first viceroy of India was. सबसे पहला वाइसरॉय कौन था इंडिया का? Right answer is Lord Canning. Lord Canning is the right answer. ये हमारे जो है वाइसरॉय रहे nineteen eighteen thirty seven to eighteen fifty nine तक, ठीक है। जब हमारा रिवोल्ट हुआ 1857 का, अगर क्वेश्चन आता है उस वक्त हमारे देश के जो हैं वाइसरॉय कौन थे, तो यही थे लॉर्ड कैनिंग 1857 के रिवोल्ट में, ठीक है। और ये फर्स्ट वाइसरॉय ऑफ इंडिया भी है, मतलब ये क्वेश्चन तो यही था, ठीक है। चलिए आगे क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 99 from which of the following Upanishad the word Satyameva Jayate inscribed in the Devanagari script below the abacus of the state emblem are. अब क्वेश्चन ये है, सत्यमेव जयते जो है वो किस उपनिषद से ले रखा है हमने, ठीक है। राइट आंसर इज मुंडका उपनिषद, ठीक है, मुंडका उपनिषद से हमने इसको ले रखा है सत्यमेव जयते को, ठीक है। और जो है ये उपनिषद जो है ये मुंडका, ये अर्थवेद का पार्ट है। हमारे पास चार वेद होते हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अर्थवेद। अर्थवेद में जो है ये जो है जो है ये जादू मंत्र के बारे में है अर्थवेद पूरा, ठीक है। और ये नेशनल मोटो है इंडिया का, सत्यमेव जयते, सत्य की हमेशा विजय होती है, सत्य ही हमेशा जीतता है, राइट। आगे हम करते हैं question number hundred. Lahore was Ranjit Singh political capital. Lahore capital थी रणजीत सिंह की। Which was which city was called the religious capital. ये क्वेश्चन मैंने पहले पार्ट्स में भी डिस्कस करवा दिया है और यहाँ फिर रिपीट हो गया ये question. Right answer is Amritsar. Amritsar जो है महाराजा रणजीत सिंह की रिलीजियस कैपिटल थी, क्योंकि वो बाई कास्ट वो सिख थे। और अगर क्वेश्चन है अमृतसर की, अमृतसर में है हमारा गोल्डन टेम्पल जिसको हम कहते हैं हरमिंदर साहिब। अगर क्वेश्चन आता है अमृतसर शहर की स्थापना किसने की थी, तो आएगा गुरु रामदास। गुरु रामदास ने की थी अमृतसर की स्थापना। अगर क्वेश्चन आए जो अमृतसर में टेम्पल है गोल्डन टेम्पल, उसकी स्थापना किसने की थी, right answer is Guru Arjan Dev, right. I think यहाँ तक क्लियर है। वो गुरु अर्जुन देव को किसने मरवा, गुरु अर्जुन देव को किसने मरवा दिया था, जहांगीर ने, ठीक है। आगे हम करते हैं question number one zero one. Permanent settlement, the system of revenue collection was introduced in India was. Permanent settlement, इसको हम हिंदी में कहते हैं स्थायी बंदोबस्त जो है, इसको कौन लेकर आया था, राइट आंसर इसमें हो जाएगा लॉर्ड कॉर्नवालिस, ठीक है। और ये जो एक्ट था 1793 के एक्ट के अकॉर्डिंग आया था, 1793 के एक्ट के अकॉर्डिंग था, ठीक है। और इसमें जो है कॉन्ट्रैक्ट था ये ईस्ट इंडिया कंपनी और जो है लैंड होल्डर्स थे बंगाल जमींदार्स और इंडिपेंडेंट तुलकदार्स के बीच में, ठीक है, कि उनको एक जमींदारों को जो है फिक्स अमाउंट में जो है उसका टैक्स देना पड़ता था, किनको, अंग्रेजों को, ठीक है। अगर वो फिक्स टैक्स नहीं दे पाते तो उनकी जो ज़मीनें हैं वो नीलाम कर दी जाती थी, ठीक है। ये ऐसा सिस्टम था परमानेंट सेटलमेंट, राइट। आगे है question number one zero two, who was the first women president of Congress. जो है पहली जो महिला बनी प्रेसिडेंट कांग्रेस की वो कौन थी, right answer is Mrs Annie Besant. जो है इसकी जो है पहली जो ये ब्रिटिश सोशलिस्ट महिला थी और ये जो है आईएनसी की जो है पहली महिला बनी जो है प्रेसिडेंट। अगर क्वेश्चन है पहले कौन थे, ठीक है, तो वो थे जो है उमेश चंद्र बनर्जी थे। अगर बात करें ये जो कलकत्ता में सेशन हुआ था 1917 में, जहाँ पर इन्होंने जो है प्रेसिडेंसी की थी वहाँ पर 1917 में जो है कलकत्ता अधिवेशन के अंदर, ठीक है। आगे हम करें, अगर क्वेश्चन आता है आईएनसी कब बनी, 28 दिसंबर 1885 को जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस बनी थी, ठीक है। आगे करते हैं question number 103, who was the founder of Arya Samaj? Arya Samaj के फाउंडर कौन थे? राइट आंसर इसका हो जाएगा स्वामी दयानंद सरस्वती जी जो है फाउंडर थे आर्य समाज के। इन ये जो है अगर क्वेश्चन आता है कहाँ पर स्थापना की गई थी उन्होंने? बॉम्बे के अंदर, बॉम्बे, ठीक है। और बॉम्बे में कब? 7 अप्रैल 1875 को, राइट, अगर हम करें। और ये जो है हिंदू रिलीजियस लीडर्स थे और इन्होंने ही कहा था इंडियन फॉर इंडिया, इनके द्वारा ही बोला गया था, राइट। आगे हम करते हैं, और इन्होंने कहा था वेदों की ओर लौटो। रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में अच्छी भाषी अच्छी भली बातें आप जानते होंगे सभी के सभी, ठीक है। चलिए आगे क्वेश्चन करें 104, who was the chairman of the partition council? Partition council के चेयरमैन कौन बनाए गए थे? राइट आंसर इसमें होना चाहिए लॉर्ड माउंटबेटन। जब भारत का बंटवारा हुआ इसके चेयरमैन कौन बने थे? लॉर्ड माउंटबेटन। भारत को दो हिस्सों में डिवाइड किया गया, एक तरफ पाकिस्तान एक तरफ भारत, ठीक है। और 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान को आज़ाद किया गया और हमें आप सभी को पता ही है 15 अगस्त 1947 को हमें आज़ादी मिली थी, राइट। चलिए आगे हम करते हैं क्वेश्चन नंबर 105, ठीक है। अगर हम इसमें बात करें जो है आ, अगर कुछ लोग ऐसे कहते हैं कि महात्मा गांधी जी ने जो भारत को अलग करवाया था, ऐसा कुछ नहीं है। मुस्लिम लीग थी ना, उसने ही जो है इसके अंदर सबसे जो है बड़ा बीड़ा उठाया था कि हमें अलग से ही अपना एक जो है एक स्टेट चाहिए, स्टेट मतलब एक कंट्री अपनी अलग चाहिए, ठीक है। और मोहम्मद अली जिन्ना थे इसके अंदर, लियाकत अली खान थे। अगर कांग्रेस की अगर हम बात करें जो चाहते थे कि ना हो बट फिर भी वो साथ में थे, और जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल जी थे, राजेंद्र प्रसाद कांग्रेस की तरफ से थे, और राजा सी राजागोपालाचारी, ठीक है। चलिए आगे question number 106, the idea of Pakistan was first conceived by. Idea Pakistan, सबसे पहले जो पाकिस्तान वर्ड है वो आइडिया वो किसने दिया था? मोहम्मद इकबाल ने दिया था, right. Right answer is Mohammad Iqbal. रहते हैं 105, Gandhi inspiration of for civil disobedience came from the writing of. किसकी राइटिंग से जो है सिविल डिसोबीडियंस जो है कि जो है उन्होंने इंस्पिरेशन ली थी? राइट आंसर हो जाएगा Henry David Thoreau, right answer इसमें होना चाहिए, ठीक है। और ये जो है एक जो है राइटर थे और जो यूएसए से थे बेसिकली। 1849 के अंदर जो है जो है उन्होंने इस चीज़ को जो है इन्होंने राइटिंग की थी, उससे पढ़कर इन्होंने महात्मा गांधी जी प्रभावित हुए थे काफ़ी। और 1930 में जो है इन्हीं के जो है इंस्पिरेशन जो है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को स्टार्ट किया गया था, ठीक है।
आपका क्वेश्चन नंबर 106 हो गया। इसका राइट आंसर हो जाएगा मोहम्मद इकबाल, जिन्होंने सबसे पहले पाकिस्तान वर्ड कॉइंड किया था, कंसीव्ड या फिर एक प्रकार से कह सकते हैं। आगे question number 107, who is generally acknowledged as the pioneer of the local self government in modern India का, और ये कौन थे? लॉर्ड रिपन, राइट आंसर हो जाएगा। और सेल्फ गवर्नमेंट क्या होती है? खुद की सरकार बने, जैसे पंचायती राज होता है हमारा, उसको हम लोकल सेल्फ गवर्नमेंट कहते हैं, ठीक है। और डिसेंट्रलाइजेशन जिसको हम कहते हैं एक प्रकार से, महात्मा गांधी जिसके पक्ष में थे बेसिकली, ठीक है। आगे हम करें question number 108। After the Bardoli Satyagraha the title of Sardar to Vallabh Bhai Patel was given by. Bardoli Satyagraha हुआ 1928 के अंदर, ठीक है। और वहाँ पर जो कॉन्फ्लिक्ट था किसानों और जो है ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में था, ठीक है। तो उसको उन्होंने जो है एक प्रकार से कॉम्प्रोमाइज़ करवाया और जो है वहाँ पर इनको बारडोली सत्याग्रह के अंदर सरदार की उपाधि से नवाजा गया। किसके द्वारा? महात्मा गांधी जी के द्वारा, राइट। आगे क्वेश्चन है 109, who among the following has written the famous poem Sarfaroshi की तमन्ना अब हमारे दिल में है। ये जो है किसने लिखी थी? राइट आंसर हो जाएगा बिस्मिल अजीम बाड़ी ने, ठीक है। और ये मुस्लिम थे और बिस्मिल अजीम बाड़ी जो है ये पटना से थे। 1921 में जो है इन्होंने लिखी थी पटना में, पटना 1921 से, ठीक है। और उर्दू पोएट थे एक प्रकार से। और अगर हम बात करें राम प्रसाद बिस्मिल, ये थे बिस्मिल अजीम बाड़ी और वो थी एक राम प्रसाद बिस्मिल जो 1925 के अंदर, आपको मैं बताऊं ये क्वेश्चन मैंने पहले भी डिस्कस करवाया था, 1925 के अंदर जो है काकोरी कॉन्स्पिरेसी केस में इनका नाम आया था, फिर इनको जो है फांसी पर लटका दिया गया था इसके बाद, ठीक है। आगे करें question number 110, Mohandas Karamchand Gandhi was called the Mahatma. Mahatma जो है किसके द्वारा जो है गांधी जी को बोला गया था? राइट आंसर इसमें होना चाहिए रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा जो है महात्मा गांधी जी को महात्मा बोला गया था, राइट। आगे हम करें question number triple one, the Mohammedan Anglo Oriental College later became the Mohammedan Anglo College पहले इसका नाम था, उसका नाम फिर बाद में क्या कर दिया गया? अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी इसका नाम कर दिया गया, राइट। और जो है इसको किसने एस्टेब्लिश किया था? सर सैयद अहमद खान ने किया था 1875 के अंदर, ठीक है। अलीगढ़ मतलब यूपी के अंदर है ये अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का जो नाम है फिर वो जो है 1920 में कर दिया गया था। 1920 में जिसका नाम क्या कर दिया गया? अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। इसको किसने बना एस्टेब्लिश किया था? सर सैयद अहमद खान ने, ठीक है। आगे हम करते हैं question number one one two, Purna Swaraj complete independence was declared to be goal of the Indian National Congress in its session of. ये क्वेश्चन तकरीबन छः से सात बार रिपीट हो चुका है। लाहौर में अधिवेशन हुआ था 1929 के अंदर कांग्रेस के द्वारा, और जहाँ पर प्रेसिडेंसी किसने की थी? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, ठीक है। और नेहरू ने एक ड्राफ्ट लेकर आए थे कि हमें जो है इंडिपेंडेंस चाहिए 26 जनवरी 1930 को, ठीक है। और ये रावी नदी के ऊपर हुआ था अधिवेशन जो है, लेकिन हमें इस दिन इंडिपेंडेंस तो नहीं मिली। फिर हमने इसको इंपॉर्टेंट डे सेलिब्रेट कर लिया, और फिर ट्वेंटी सिक्स जनवरी को आपको सभी को पता है कि इस दिन हमारा संविधान है जो है इफेक्ट में आ गया था, ठीक है, जिसको हम कॉन्स्टिट्यूशन डे सेलिब्रेट करते हैं, एज ए रिपब्लिक डे कहते हैं जिसको हम, ठीक है। आगे question number one one three, who was the author of the book my experiment with truth. ये जो बुक है ये किसने लिखी है? राइट आंसर आ जाएगा गांधी जी, महात्मा गांधी जी ने जो इस बुक को लिखा है। आगे question number one one four, Motilal Nehru and Chittaranjan Das were the founders members of the, ऊपर पढ़ते हैं इसको हम, फाउंडर्स मेंबर ऑफ द, तो इसमें से जो है उन्होंने एक तो जो है इसमें आंसर रहेगा आपका, एक तो मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास ने जो है कौन सी पार्टी बनाई थी, इसमें राइट आंसर हो जाना चाहिए आपका स्वराज पार्टी, ठीक है, स्वराज पार्टी बनाई उन्होंने। ये कांग्रेस की जो विचारधारा से थोड़े से अलग हो गई थी, उनको लगा कि कांग्रेस जिस विचारधारा से चल रही है वैसे हमें आज़ादी नहीं मिलेगी। तो 1923 के अंदर जो है ये कांग्रेस से अलग होकर एक अलग से पार्टी बना लेते हैं जिसका नाम है स्वराज पार्टी, स्वराज्य पार्टी, ठीक है। चलिए, और ये पूरा का पूरा कंसेप्ट, स्वराज का मतलब होता है खुद का राज, दैट इज कॉल्ड स्वराज। आगे question number one one five, the immortals national songs Vande Mataram has been written by. अभी क्वेश्चन हमने किया था इसको, संन्यासी रिबिलियन का जिक्र जिस किताब में है आनंद मठ में, और ये किसने लिखा था? बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने जो है इसका आंसर हो जाएगा थ्री, ठीक है। आगे question number one one six, which governor general of India started the postal service in India. Postal service को लाने वाले कौन से गवर्नर जनरल थे वो? राइट आंसर हो जाना चाहिए इसमें Lord Dalhousie is the right answer, ठीक है। जो है लॉर्ड जो है लॉर्ड डलहौजी जो है लेकर आए थे जो है एक प्रकार से, ठीक है, 1848 से लेकर 1856 तो जो फिफ्टी, 1848 से लेकर अराउंड 1856 तक जो है ये गवर्नर जनरल रहे थे भारत के, और इनको जो है रियल फाउंडर बोला जाता है पोस्टल सर्विस का, ठीक है। आगे हम करें question number 117, arrange the following historical events in the chronological orders of their occurrence. देखिए इसमें क्वेश्चन बताना, सबसे पहले इसमें से कौन सा इवेंट हुआ था, ठीक है, तो इसमें जो है राइट आंसर होना जाना चाहिए आपका। सबसे पहले जो हम बात करें नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, ठीक है, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट हुई 1920 के अंदर, ठीक है। चोरा चोरी कांड हुआ था 5 फरवरी 1922 को, ठीक है। और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट वही हुई थी 1930 के अंदर, ठीक है। तो सबसे पहला फर्स्ट आना चाहिए इसका, और फिर जो है इसका थर्ड, और फिर सेकंड आना चाहिए। सो फर्स्ट, थर्ड और सेकंड किसमें आएगा इसमें, तो आंसर होना चाहिए इसका second, right. I think yes, यहाँ ठीक है। अब ये चौरा चौरी कांड क्या था? 12 मार्च 1930 को चला था, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, ठीक है। आगे करें question number 118, which one of the following was not a French settlement in the India? French settlement कहाँ कहाँ पर नहीं थी? इनमें से एक जगह पर आई थिंक नहीं होगी। पुदुचेरी में थी, महे में भी थी, और चंद्रनगर में भी थी, गोवा में नहीं थी। गोवा में कौन थे? पुर्तगाली, ठीक है, पुर्तगीज थे। 1498 में वास्को डी गामा आया, ठीक है। 1510 में सेटलमेंट स्टार्ट कर दी अपने इंडिया में, और कब तक रहे? 1961 तक, तकरीबन हम कह सकते हैं साढ़े चार सौ साल तक, ठीक है, इन्होंने जो है हमारे भारत में राज किया, ठीक है। सबसे पहले आए थे और सबसे लास्ट में भी पुर्तगाली ही गए थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर है 119, Gandhi consider khadi as a symbol of. Khadi को उन्होंने किसका सिंबल माना था? इकोनॉमिक्स इंडिपेंडेंस का, ठीक है। खादी वस्त्र पहनने का उन्होंने बहुत ज़्यादा जोर दिया था, ठीक है। आगे question number 120, India wins freedom is the autobiography of. खुद की आत्मकथा है इंडिया विंस फ्रीडम। ये कौन थे वो आदमी जिनकी खुद जो है उन्होंने आत्मकथा लिखी उनते? इसमें आ जाएगा answer Abul Kalam Azad is the right answer, ठीक है। और अगर क्वेश्चन आता है अबुल कलाम आज़ाद कौन थे, जब हमारा जो भारत आज़ाद हुआ था उस वक्त हमारे भारत के पहले एजुकेशन मिनिस्टर पूछे तो वो थे अबुल कलाम आज़ाद। और आज जो है हमारे भारत के जो एजुकेशन मिनिस्टर कौन, अगर किसी को पता हो तो वो है रमेश पोखरियाल निशांक नाम है उनका, ठीक है। अब एचआरडी मिनिस्ट्री का जो नाम क्या कर दिया, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन कर दिया गया है। अगर हम बात करें अबुल कलाम आज़ाद की तो 1947 से लेकर 1958 तक जो है हमारे भारत में क्या रहे थे, एजुकेशन मिनिस्टर, राइट। चलिए आगे करते हैं question number 121, Gandhi wanted to realise truth through. Gandhi ji चाहते थे क्या? ट्रुथ, सच्चाई के रास्ते पे चले वो, तो किस रास्ते से वो चले थे? नॉन वायलेंस, ठीक है, सच्चाई थी उनके हाथ में, ठीक है, नॉन वायलेंस। अगर गांधी जी की हम बात करें तो वो कहते थे कि अगर आप मेरे एक गाल पे मारोगे तो मैं दूसरा गाल आपके आगे कर दूंगा, ठीक है, तो इतने नॉन वायलेंस थे वो, राइट।
आगे question number 122, the round table conference at London met for the discussion of, जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई थी लंदन के अंदर, ठीक है, उनका होने का क्या कारण था? 1930 में पहली हुई, फिर 1931 में हुई, 1932 में फिर थर्ड हुई थी, ठीक है। ये दो तीन जो तीन कॉन्फ्रेंस हुई थी, पहली का तो जो आईएनसी ने बाइकआउट ही कर दिया था, सेकंड में फिर वो पहुँचे थे और 1931 के अंदर, ठीक है। इनका कारण क्या था? Future administration of the India, भी हमें कैसे जो है एडमिनिस्ट्रेशन करनी है इंडिया के अंदर, उसको डिस्कशन करना इनका मेन फीचर था। और ये सारी की सारी कहाँ पर हुई थी? लंदन के अंदर। अगर क्वेश्चन आता जो है सारी की सारी मीटिंग जो है किस व्यक्ति ने अटेंड की थी, इंडिया से थे वो, तो वो थे भारत के पहले law minister doctor Bhimrao Ambedkar ji, father of the constitution इनको बोला जाता है, ठीक है। आगे है क्वेश्चन नंबर 123, एक minute, yes, Sardar Vallabh Bhai Patel was equated with the, उनको जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल जो किसके इक्वल माना जाता है? बिस्मार्क, ठीक है। अगर हम बात करें जब हमारा भारत आज़ाद हुआ तो जो है ये अराउंड 565 रियासतों में बटा हुआ था, ठीक है। तो उन सभी को इकट्ठा करने का काम किसने किया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। वैसे ही बिस्मार्क थे, यूरोपियन कंट्री को जो इकट्ठा करने का काम किसने किया था? बिस्मार्क ने, एक आदमी थे, ठीक है, राइट। सरदार वल्लभ भाई पटेल, इनको आयरन मैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। और इन्हीं इन्हीं की जो स्टैचू है वर्ल्ड की सबसे बड़ी स्टैचू है जो गुजरात के अंदर है, अराउंड इसकी हाइट है, एक्चुअल हाइट इसकी कितनी है? 182 मीटर की, राइट। चलिए आगे क्वेश्चन है 124, एक minute, for which community were seats reserve by the Morley Minto reforms. Morley Minto reforms के अंदर जो है किस कम्युनिटी की सीट्स को जो है रिजर्व किया गया था? Right answer is Muslim. Morley Minto reforms कब आया था? 1909 के अंदर आया था। इसके अंदर जो क्या था कि जो है अलग से जो है मुस्लिम लोगों को क्या दिया गया? रिजर्वेशन दिया गया म्यूनसिपल और डिस्ट्रिक्ट बोर्ड्स के अंदर, ठीक है। और ओनली मुस्लिम जो है should vote for the candidates for the Muslim states. इसका मतलब यही हुआ कि भाई जो है जो है मुस्लिम्स जो लोग थे वो सिर्फ मुस्लिम का ही वोट दे सकते। एक प्रकार से जो हम कह सकते हैं इसको कम्युनल चीज़ें जो है अंग्रेजों ने स्टार्ट कर दी थी हमारे भारत के अंदर, ठीक है। आगे क्वेश्चन है 125, द गांधीज सोशलिज्म। गांधी सोशलिज्म के अकॉर्डिंग वो चाहते, गांधी जी की मतलब क्या थ्योरी थी एक प्रकार से, state is not required. State is not required का मतलब देखो पॉलिटी अगर हम पढ़ें तो उस कंट्री को वहाँ पर स्टेट भी बोला जाता है, ठीक है। तो उनका कहने का मतलब ये था जो हमारे यहाँ पर स्टेट्स हैं जो बनी हुई ट्वेंटी एट नाइन स्टेट्स जो भी हैं, अभी एक्चुअल में 28 हैं, पहले 29 थी, जम्मू एंड कश्मीर को और जो है लद्दाख को अलग से यूटी बना दिया गया है। पहले यूटी 9 थी, अब 8 कर दी गया है क्योंकि दमन और दीव और दादर और नगर हवेली को एक कर दिया गया है, ठीक है।
स्टेट इज़ नॉट रिक्वायर्ड. जिस तरीके एक जो है डिसेंट्रलाइजेशन पे वो काम करते थे पूरी तरह की लोगों को जो है उनका शासन खुद करने तो अपने तरीके से, ठीक है। तो स्टेट इज़ नॉट रिक्वायर्ड उनकी जो पॉलिसी थी। आगे question number 126, who said the Simon Commission report should be thrown on the heap of rubbish. इसको एक प्रकार से जो है डस्टबिन में फेंक देना चाहिए, जो साइमन कमीशन की जो रिपोर्ट आई थी, ठीक है। अब तो देखो ये साइमन कमीशन भारत में कब आया था, 1928 के अंदर। इसके अंदर अराउंड 7 मेंबर आए थे, ठीक है, और सातों के सातों जो है वो अंग्रेज़ थे, ठीक है। गो बैक साइमन का नारा लगाया था लाल लाजपत राय ने, जो है पंजाब केसरी के नाम से जो फेमस थे, ठीक है। और उसके बाद उनकी जो है लाठियाँ मारकर उन जो है उस वक्त जो है हत्या भी हो जाती है, एक प्रकार से उनको जो मार भी दिया जाता है लाठियाँ मार मार के, ठीक है। और साथ के साथ इसमें अंग्रेज़ थे और जो है तो एक भी इसमें से जो है भारतीय नहीं था, तो वो कैसे जो है जस्टिस कर पाते कि इंडिया में सब कुछ सही चल रहा है अंग्रेज़ों के द्वारा, ठीक है। तो शिव स्वामी जो अय्यर थे उन्होंने इस बात को बोला था, ठीक है। क्वेश्चन यही है कि हिप हॉप रबिश पूरी तरह से जो है एक प्रकार से डस्टबिन टाइप है बिल्कुल, ठीक है। और साइमन कमीशन जो है भारत में 1928 के अंदर आया था। अगर हम बात करें ये जो है शिव स्वामी अय्यर कौन थे, ये थे एडवोकेट जनरल थे रहे थे 1907 से लेकर 1911 तक ये, ठीक है। और उन्होंने अपोज किया था साइमन कमीशन को जो, जो है इंडिया में आया था 1928 के अंदर, ठीक है। तो ये आपका लास्ट क्वेश्चन था बट नॉट लीस्ट, और इससे आगे जो पार्ट आते रहेंगे कंटिन्यू। अगर आपको ये क्लास, आपको ये सेशन अच्छा लगा हो तो PLEASE LIKE करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा। अगर आपको इसके जो पहला और सेकंड पार्ट आपने नहीं देखा तो आप देख सकते हैं आसानी से, उन सभी के जो लिंक हैं वो डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। Thank you.